श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आपका vrat katha चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, हमारे सनातन हिंदू धर्म में पूर्णिमा तिथि का बहुत ही विशेष महत्व होता है। पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी नारायण भगवान की पूजा करने से हर प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिलता है। पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा अवश्य सुननी चाहिए। कहते हैं सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करने से मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण होता है। घर का भंडार हमेशा भरा रहता है। घर में लक्ष्मी का वास होता है और अलक्ष्मी का प्रभाव कभी भी आपके घर पर नहीं पड़ता है। इस बार आषाढ़ पूर्णिमा, जिसे गुरु पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है, 3 जुलाई दिन सोमवार को पड़ रही है। इस दिन अगर कुछ विशेष उपाय किया जाए तो कहते हैं रोजगार के नए नए मार्ग खुलने लगते हैं, धन की कमी दूर हो जाती है, पति पत्नी के संबंध अच्छे रहते हैं, निसंतान दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति होती है और शादी में आने वाली अड़चने दूर होती है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको एक ऐसा चमत्कारी उपाय बताएंगे कि अगर आपने आषाढ़ पूर्णिमा के दिन ये उपाय कर लिया तो समझिए धनवान होने से आपको कोई रोक नहीं सकता। दोस्तों, इस चैनल पर हम आपको पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा की कथाओं से सुनकर बहुत ही सरल भाषा में जीवन में आने वाली तमाम परेशानियों को दूर करने के अचूक उपाय बताते हैं। दोस्तों, अगर आप भी पूज्य गुरुजी पंडित pradeep Mishra ji के शिष्य हैं और उनके द्वारा बताए गए अचूक उपायों से जुड़ी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी हम पूज्य गुरुजी पंडित pradeep Mishra ji के उपायों से रिलेटेड वीडियो डालें तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएं। दोस्तों, पूर्णिमा मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है। अगर देवी लक्ष्मी की कृपा आप पर है तो आपको धनी होने में अधिक समय नहीं लगेगा, और अगर देवी लक्ष्मी आपसे रुष्ट हैं तो आप कितना भी परिश्रम कर ले पर आपको निराशा ही हाथ लगेगा। इसलिए अगर धनी होना चाहते हैं तो सबसे पहले मां लक्ष्मी को प्रसन्न करें। मां लक्ष्मी हर किसी पर प्रसन्न नहीं होती, उन्हें प्रसन्न करने के लिए सबसे पहले अपनी आदतों को सुधारें। कई बार हम नियमित रूप से ऐसा काम करते हैं जिसके कारण अगर हम कई उपाय करें तब भी मां लक्ष्मी प्रसन्न नहीं होती हैं।
इसलिए सबसे पहले गंदी आदतों का त्याग करें। सुबह सूर्योदय से पहले उठे। रात्रि में रसोई घर में जूठा बर्तन न रखें। सोने से पहले सफाई कर लें। झाड़ू पलंग के नीचे न रखें, बल्कि ऐसी जगह रखें जहां किसी की लात न लगे। और सभी स्त्रियों का सम्मान करें। इतना अगर करते हैं तब आषाढ़ पूर्णिमा के दिन जो उपाय बता रहा हूं वो उपाय करें, धन की कमी दूर हो जाएगी। करना क्या है कि आषाढ़ पूर्णिमा के दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठे, उसके बाद स्नान करके साफ कपड़े पहने। इसके बाद सूर्य नारायण भगवान को ओम घृणि सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए तांबे के पात्र से जल अर्पित करें। जल में रोली या फिर लाल चंदन का प्रयोग करें। इसके अलावा लाल फूल भी सूर्य देव को अर्पित करना शुभ माना जाता है। मान्यता है कि सूर्य ही एकमात्र ऐसे देव हैं जो नियमित रूप से भक्तों को साक्षात दर्शन देते हैं। व्यक्ति के जीवन में सूर्य का बहुत बड़ा योगदान होता है। कहा जाता है कि यदि कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत है तो व्यक्ति को जीवन में खूब कामयाबी और यश की प्राप्ति होती है। वहीं यदि कुंडली में सूर्य की स्थिति ठीक नहीं है तो जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सूर्य भगवान को जल अर्पित करने बाद माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का पूजन करें। श्री सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करें। अंत में आरती करें। पूजन करते समय मां लक्ष्मी की प्रतिमा पर 11 कौड़ियां चढ़ाकर उन पर हल्दी से तिलक करें। इसके बाद पीपल के वृक्ष के पास जाएं, क्योंकि पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष में मां लक्ष्मी का आगमन होता है। पीपल के वृक्ष के पास पहुंचने के बाद पीपल के पेड़ पर कुछ मीठा चढ़ाकर जल अर्पित करें। इसके बाद घर आ जाएं। अगले दिन जो 11 कौड़ियां मां लक्ष्मी की प्रतिमा पर चढ़ाए थे, उन कौड़ियों को एक लाल कपड़े में बांधकर वहां रख दे जहां आप अपना धन रखते हैं। ऐसा करने से घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। तो इस उपाय को आषाढ़ पूर्णिमा के दिन जरूर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने इस भाई की वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।